अश्कार साथियो आज हम बात करेंगे दुबई से रिलेटेट जियां साथियो वे और दुबई कानून इनके पता नहीं कई बार अलग अलग हो जाते हैं अभी तीन दिन पहले डाला आईशिये की अप्रूवल की जोरत नहीं है बिना दडले से आप दुबई जा सकते हैं जि जाओ दुबई लेकिन दो दिन बाद में फैसला बदल दिया गया अब वो वीडियो जो लोग देखते हैं पहले वाला आप तो जुट बोल रहे हो आप फेक न्यूज बना रहे हो आप बोल ले हो कि अप्रूवल की जुरूत नहीं है यहां दुबई अप्रूवल मांग रह पहले सरकार ने यह बोला था कि अप्रूवल की जुरूत नहीं पड़ेगी अभी बोला अप्रूवल में लेना पड़ेगा मैं बता दूं नेशनल इमर्जेंसी क्राइसिस एंड डिसाजर मनेजमेंट अथोर्टी और फेडरल अथोर्टी फॉर आइंडडी सिटीजिजिज लोटने वाले निवाशियों को वापस लोटने के लिए पूर्वा अनुमदन की आपस्क्ता नहीं होगी यानि जुरूत नहीं होगी यह निने एरलाइंस दावरा बेजे गए नें तुम ट्वीट के अनुसार निरस्त है जी हां सातियो यह ट्वीट दो दिन पहले किया गय तो वहाँ पे इसकी जुरूत नहीं पड़ेगी सीधा आपके उपर जो पहले वाला नियम है वो ही लागू रहेगा यानि उसकी अपरोल की जुरूत नहीं पड़ेगी लेकिन सिर्फ और सिर्फ दुवई अगर जा रहे हैं फ्लाइट लेके टिगट से उसमें इस बात को मा अपरोल की जुरूत नहीं है वीडियो देखते हैं अपरोल की जुरूत है यानि कन्फ्यूज हो जाते हैं तो करें तो क्या करें लोगों को समझ में नहीं आता है यह बाते हैं फिर इदर उदर से ट्राइए करना यह अलांकि नोटिफिकेशन एर्लाइंस के पास पहुंच जाता है वह अपने जेंटों को अजेंट फिर जो टिकेट बनाते हैं उनको बोलते हैं अगर आप दुबई जा रहें तो आईसी के आपको अपरोल लेना पड़ेगा जी हां तो उनको फिर थोड़ा सा प्रोब्लम का सामना करना पड़ सकता है पाकी अपरोल कितने दिन और लेना पड़ेगा यह हम नहीं कह सकते हो सकता है अगस्त अगस्त आपको पूरा लेना ही पड़े और आगये जैसे को इन अप्टेप्ट आती है आप लोगों साथ बाए जुरूर शेयर करेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें चनल सब्सक्राइब कर लें प पेस्बुक पेच वाले पेच को फॉलो कर लें ताकि विदेश से रेलेड़ेड़ से इनफर्मेशन मिलती रहे जहिंत वंदेवाद